नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Kardam Raval, स्वागत करता हूं आपका UPSC IAS exam channel में। आज हम आपके लिए लेके आए हैं daily current affair IAS, SSC और IBPS के exam के लिए जो बेहद इंपॉर्टेंट है। आज की तारीख है 21 अप्रैल शनिवार। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि जो 13 मई 2018 को हमारा वीडियो कोर्स लॉन्च हो रहा है उसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है। History, art and culture, geography, environment, polity, economy, science and technology, international relation, कुल मिला के 8 subjects के वीडियो कोर्स मटेरियल के साथ दिए जाएंगे। अगर आप 13 मई 2018 से पहले रजिस्टर करवाते हैं तो आपको हैवी अर्ली बर्ड discount मिलेगा और पूरा कोर्स आपको 4999 रुपीज़ में मिलेगा। तो इसके लिए आपको करना क्या है, हमारी जो यहाँ पे लिंक दी गई है info at the rate U P S C I S exam dot com, वहाँ पे जाके डिटेल शेयर करें, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मेल के थ्रू पहुँचा दी जाएगी। इसके अलावा फ्री मंथली करंट अफेयर्स के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट करें W W dot U P S C I S exams dot com और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो पहली जो न्यूज़ निकल के आई है वो किम जोंग और न्यूक्लियर टेस्ट को रिलेटेड है। किम जोंग ने कहा है कि अब नॉर्थ कोरिया आगे जाके कोई न्यूक्लियर टेस्ट नहीं करेगा और उनने, उन्होंने जो टारगेट रखे थे अपने न्यूक्लियर वेपन्स को डेवलप करने के लिए, तो उन्होंने वो टारगेट मैचअप कर लिए हैं। इसके अलावा वो कहते हैं कि नॉर्थ कोरिया अब फेवरेबली, अ, इंटरनेशनल मार्केट में जो, अ, फेवरेबल एनवायरनमेंट होते हैं इनको इकोनॉमी को लेके, तो वो अपनी इकोनॉमी को सुधारना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं और अपने नेबरिंग कंट्रीज और इंटरनेशनल कम्युनिटीज के साथ रिलेशंस जो है वो इम्प्रूव करना चाहते हैं। इसके अलावा जो उन्होंने 2006 में पहला, 2006 के अंदर पहला जो न्यूक्लियर टेस्ट किया था, तो उस समय UN, United Nation Security Council ने एक सैंक्शन लगा दिया था उन लोगों के ऊपर कि वो इंटरनेशनल ट्रेड, अ, उनके साथ कोई नहीं करेगा। स्पेसिफिकली क्रिटिकल आइटम्स थी जैसे कि textile products, coal, iron, iron ore वगैरह और लिमिटेड ऑयल इंपोर्ट्स। तो यहाँ पे इन सारी चीज़ों के ऊपर वहाँ पे सैंक्शंस लगा दिया था। सैंक्शंस क्या होते हैं? सैंक्शंस वो होते हैं कि उन कंट्रीज को, अ, माल यानी कि गुड्स या सर्विसेज प्रोवाइड नहीं करवानी है। इसके अलावा उन कंट्रीज से, अ, माल यानी कि गुड्स और सर्विसेज हमें इंपोर्ट भी नहीं करनी है। तो इस सारी एक्टिविटीज के ऊपर जो बैन लगाए जाते हैं तो उसे सैंक्शंस कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो दूसरा लेके आए हैं करंट अफेयर आपके लिए वो ये है वन नेशन वन टैक्स। तो जीएसटी तो आपने सुना होगा, लेकिन ये वन नेशन वन टैक्स जो है वो अलग चीज आई है इस दफा। तो ये है द ग्रुप ऑफ मिनिस्टर जो union ministry of road transport and highways के अंतर्गत आती है। तो उन्होंने एक चीज बोली है कि one nation one tax policy for seamless movement of commercial vehicle across the country. तो ये रोड ट्रांसपोर्ट रिलेटेड है। यहाँ पे मिनिस्ट्री का नाम याद रख लीजिए, union ministry of road transport and highway. तो यहाँ पे क्या कहा गया है कि भाई जो व्हीकल्स है उनके ऊपर एक uniform road tax price decide की जाए और यहाँ से जो गुड्स एंड सर्विसेज जो जाती है वो जीएसटी के अंदर जिस तरह से वन नेशन वन टैक्स में आता है उसी तरह से जो व्हीकल्स मूव होते हैं तो उनके ऊपर भी वन नेशन वन टैक्स हो जाए। इसमें कोई ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी भी स्टेट का लो टैक्स स्टेट हो या फिर अदर स्टेट जो होते हैं उनके पास से ज़्यादा पैसे लिए जाए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। पूरे नेशन के अंदर इक्वल अमाउंट ऑफ टैक्स रखिए। तो यहाँ पे एक टैक्स स्ट्रक्चर दिया गया है जिसके अंदर एक कहा गया है कि जैसे सेंटर ही डिसाइड करे कि जैसे एक एग्जाम्पल के जरिए कहा गया है कि जो प्राइस स्लैब होते हैं उस हिसाब से आप प्राइस रखिए, उस हिसाब से आप टैक्स रखिए। सपोज कि आपका व्हीकल टेन लाख रुपीस तक का है तो उसके ऊपर आपको एट परसेंट देने हैं। अगर आपका व्हीकल दस लाख यानी कि दस लाख से बीस लाख के बीच के अमाउंट में पड़ता है तो आप टेन परसेंट व्हीकल टैक्स देंगे। और इसके अलावा जो ट्वेल्व परसेंट आता है वो आता है बीस लाख के ऊपर वाली अमाउंट के व्हीकल्स के ऊपर। इसके अलावा जो टैक्सी वगैरह होते हैं, बसेस वगैरह होती है जो नेशनल बसेस, तो उनके लिए भी फेयर्स यहाँ पे पहले से डिसाइड हो जाने चाहिए। और जो nation India as a whole है तो वहाँ पे कॉमन टैक्स लाया जाना चाहिए। तो इस तरह की बात रखी है ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने जो बना है union ministry of road transport and highway के अंतर्गत। तो ये एक नई चीज आई है सामने। आगे देखते हैं तीसरी, तीसरी जो बात है वो है ब्रिक्स कनेक्टिंग बात है। तो ब्रिक्स पहले तो देख लेते हैं, ब्रिक्स के अंदर कौन-कौन से नेशन आते हैं, ब्राजील, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका। जहां पे यहाँ जो डिस्कशन हुई है वो है इंडिपेंडेंट क्रेडिट रेटिंग एजेंसी को रिक्वायरमेंट जताई गई है यहाँ पे। तो यहाँ पे कुछ चीजें उठाई है, ब्रिक्स के ऊपर इल्जामात लगाए गए हैं, ब्रिक्स ने इल्जामात लगाए हैं क्रेडिट रेटिंग एजेंसी के ऊपर। जैसे कि इंटरनेशनली अगर देखा जाए तो S and P, Moody and Fitch, तो ये तीन ऐसी क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है जो ज़्यादातर credit rating activities carry out करती है। लेकिन यहाँ पे एक क्लेम लगाया गया है कि जो क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है वो वेस्टर्न कंट्रीज जो होते हैं उनके साथ कुछ बायस तरीके से, यानी कि उनके साथ पेसिमिस्ट तरीके से, और जो हम जैसे डेवलपिंग कंट्रीज होते हैं उनके साथ ऑप्टिमिस्ट तरीके से डिसीजन लेती है, और हमारे जैसे उभरते देशों के साथ वो थोड़ी सी रेटिंग्स करने के अंदर पार्शियलिटी करती है। तो यहाँ पे क्या कहा गया है, उनकी जो मेथोडोलॉजी है ये तीन ग्लोबल एजेंसी की, वो इवन बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट ने भी कहा है कि वो लोग बायस्ड रिजल्ट्स प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पे कुछ नई रेटिंग एजेंसीज बनाने की ज़रूरत है या फिर काम देने की ज़रूरत है, क्योंकि ये जो बड़ी तीन है एस एंड पी, मूडी और फिंच, इन लोगों के पास 90% स्टेक है सोवरिन रेटिंग मार्केट की। तो यहाँ पे थोड़ी चेंजेस की रिक्वायरमेंट की गई है ब्रिक्स के अंदर। इसके अलावा जो तीसरा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो काफ़ी लंबा होने वाला है, यहाँ पे आपको कुछ नई चीज़ें भी देखने को मिलेगी और पूरी प्रोसेस भी समझ आ जाएगी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस और जो अभी लीडिंग पार्टी है उन्होंने राज्यसभा के चेयरमैन और प्रेसिडेंट यानी कि मिस्टर एम वेंकैया नायडू को आ, कहा है कि भाई impeachment of chief justice India के जो है सी जे आई यानी कि दीपक मिश्रा जी को यहाँ से आप निकालिए, जो कि भारत के 45 में सी जे आई है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। उनसे पहले जो थे वो थे जे एस खेहर। तो अभी उन्होंने गादी संभाली थी, पोस्ट संभाली थी अपनी अगस्त 28 2017 से। तो पहले यहाँ पे एक प्रिडिक्शन दिया गया है कि 60 एमपीज राज्यसभा के अंदर हमारे पास है, जो अलग-अलग सात पॉलिटिकल पार्टीज से आते हैं, जो सपोर्ट करते हैं चीफ जस्टिस को, और इनको चीफ जस्टिस को रिमूव करने की प्रोसेस के लिए सपोर्ट करते हैं। और इनको हटाना क्यों है? क्योंकि ऐसा लग रहा है कि उन, उन्होंने फेवरेटिज्म के बेस के ऊपर कहीं जो अपना ओपिनियन जो है, उन, उन्होंने जो जजमेंट दिया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, उन्होंने फेवरेटिज्म के बेस के ऊपर दिया है, एक पार्शियल डिसीजन दिया है। तो इसके ऊपर तो पहले तो ये देख लेते हैं कि इम्प्रीजमेंट यानी कि जो महाभियोग की प्रक्रिया है वो किस तरह से होती है। महाभियोग की प्रक्रिया अब तक सक्सेसफुली किसी भी जज के ऊपर हिंदुस्तान में नहीं हुई है। तो सुप्रीम कोर्ट के जजेस जो होते हैं उनके पहले क्राइटेरिया देख लेते हैं। वो पैंसठ साल की उम्र तक या फिर पांच साल यानी विच एवर इज अर्लियर तक वो अपनी जो पोस्ट होते हैं वो होल्ड करते हैं। सपोज अ जज गेट the post of chief justice और तब उनकी एज है 62 इयर्स, तो वो पांच साल तक कंटिन्यू नहीं करेंगे, वो पैंसठ साल में रिटायर्ड हो जाएगा। और सपोज कोई जज है जो 58 इयर्स की एज के ऊपर चीफ जस्टिस बनते हैं तो वो पैंसठ साल तक कंटिन्यू नहीं करेंगे, वो पांच साल तक कंटिन्यू करेंगे। तो यानी कि पांच साल या फिर पैंसठ साल विच एवर इज अर्लियर, तो उस उतने समय के लिए वो, वो पोस्ट होल्ड करते हैं। इसके अलावा जो भारत के कॉन्स्टिट्-, भारत का कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर आर्टिकल 124(4 यानी कि 124 सब सेक्शन 4 के अंदर, अ, जजेस सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव करने के लिए और चीफ जस्टिस को रिमूव करने के लिए पूरी प्रोसीजर दी गई है। जो ग्राउंड होते हैं उनको रिमूव करने के, तो वो क्या होते हैं, या तो वो डिस्क्वालिफाइड पाए जाते हैं या फिर मिसबिहेवियर के तौर के ऊपर या फिर इनकैपेसिटी के तौर के ऊपर उन लोगों को रिमूव किया जा सकता है। लेकिन जो प्रोसीजर है उनको रिमूव करने के लिए, जैसे कि यहाँ पे कहा गया कि 60 एमपी हमारे पास है, तो यहाँ पे पहली चीज दोनों पार्टी, दोनों सभाओं को हम देख लेते हैं कि पहले तो चाहिए लोकसभा में 100 मेंबर्स ऐसे हो जो ऐसी याचिका दायर दाखिल करें। इसके अलावा जो अगर आपको राज्यसभा से करना है ये पूरी प्रोसेस स्टार्ट, तो उसके अंदर आपको 50 एमपीज का कंसेंट चाहिए। इसके अलावा जब भी ये कंसेंट आप देंगे तो अगर आप राज्यसभा से बिलोंग करते हैं तो राज्यसभा के अंदर आप देंगे राज्यसभा के चेयरमैन को, जो भारत के उपराष्ट्रपति भी होते हैं, और अगर आप लोकसभा से देते हो तो लोकसभा के अंदर आपको स्पीकर को देना है। फिर अगर स्पीकर इस चीज को वैलिडेट करते हैं और अग्री करते हैं कि नहीं इस प्रोसेस को आगे बढ़ाना है, तो वो ये प्रोसेस साइन करने के बाद सुप्रीम कोर्ट को देती है।
और यहाँ पे एक तीन लोगों की कमेटी की रचना होती है, जिसके अंदर एक होते हैं सीनियर सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं, दूसरे जो भारत के अलग-अलग अठारह हाई कोर्ट है उनमें से एक हाई कोर्ट के जज होते हैं। इसके अलावा जो एक लॉ यानी कि जो एक्ट है उन चीज़ों के जो आ, काफ़ी एजुकेट पर्सन होते हैं, जैसे हो सकता है कि ex retired solicitor of India को भी थर्ड पोस्ट दी जाए, तो ये सारे मिलके सुप्रीम कोर्ट ये चीज़ डिसाइड करती है और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसे अप्रूव करने के बाद ये तीन लोगों की कमेटी अगर इस चीज़ को मेजोरिटी में पास ऑन करती है तो ये फिर ये फिर जाके ये बिल जाके फिर जाके जो भी सभा से ये आया है उस सभा में पहुंचता है। और उस सभा में यानी कि सपोज आप देखिए कि राज्यसभा में ये सारी बातें हो रही है तो राज्यसभा में उन तीन, पहले तो राज्यसभा में सिक्सटी मेंबर्स होने चाहिए, फिफ्टी से अबाउ वो जाएगा और वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास, वो अप्रूव करेंगे, तीन लोगों की कमेटी बनेगी, वो तीन लोगों की कमेटी अगर अप्रूव करती है तो फिर से वो राज्यसभा में आता है, वहां पे मिनिमम टू थर्ड मेजोरिटी चाहिए, यानी कि 164 मेंबर्स की अप्रूवल चाहिए। इसके बाद और अगर देखा जाए लोकसभा में देख ले तो वहां पे 364 मेंबर्स चाहिए। उसके बाद जो भी राज्यसभा या लोकसभा में ये पास हो जाता है तो ऑपोजिट वाली सभा के अंदर ये जाएगा, राज्यसभा में पहले होता है तो बाद में लोकसभा में जाएगा, लोकसभा में होता है तो बाद में राज्यसभा के अंदर जाएगा। तो ये पूरी जो प्रोसेस है वो काफी लंबी है और वहां पे पास होने के बाद प्रेसिडेंट के पास जाएगा, प्रेसिडेंट की अप्रूवल लेगा, उसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को निकाला जा सकता है, इम्पीच किया जा सकता है, महाभियोग इस तरह से कंप्लीट होगा। तो अगर ये हो भी जाता है, सपोज ये हो जाता है, तो सुप्रीम कोर्ट के किसी सीजेआई को निकालने का ये पहला सक्सेसफुल इवेंट यानी कि नेगेटिव इवेंट देखने को मिलेगा। इससे पहले वी रामास्वामी के ऊपर ये सारी प्रोसेस स्टार्ट हुई थी, लेकिन जो टू थर्ड मेजोरिटी थी मेंबर्स की वो सक्सेसफुल नहीं हो पाई थी। तो फिर से आते हैं फ्रंट फ्रंट पेज के ऊपर। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो it's a completely political game, क्योंकि देखिए साठ मेंबर है, ओके वी अग्री, उसके बाद ये जाएगा वाइस प्रेसिडेंट के पास, अगर वो भी अप्रूव कर लेते हैं देन ऑल्सो वी अग्री, उसके बाद जाएगा तीन लोगों की कमेटी के पास, वहां पर भी अप्रूव होता है then also we agree. But what about the two third majority in both the houses? Rajya Sabha में पास होना शायद भी मुमकिन है, लेकिन लोकसभा के अंदर इस चीज का टू थर्ड मेजोरिटी यानी कि कितने नंबर्स, कितने नंबर्स है, three hundred and sixty four members के साथ पास करवाना इट्स नियर to इम्पॉसिबल. और यहाँ पे अगर प्रोबेबिलिटी की भी बात करें तो ये तब भी पॉसिबल है कि सिर्फ बीजेपी के अलावा जो भी अलायंस पार्टीज इनके साथ है सारी की सारी इसके साथ विरोध में खड़ी हो जाए, तब भी जाके कहीं पॉसिबल नहीं लग रहा है। तो the motion of impeachment on chief justice of India it's no longer A process which can be end positively, क्योंकि ये हो ही नहीं सकता। पॉसिबिलिटीज 0.001% की भी दिखाई नहीं देती। It's a pure political game. तो यहाँ पे जो प्रोसेस थी आप फिर से समझ लेना चाहें तो देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी आप रख लें। ये नंबर्स जो है ये भी हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, टू थर्ड में कितने नंबर आते हैं, because it's a special, uh, majority. तो ये सारी हो गई करंट अफेयर आज की। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें लाइक करके जरूर बताएं, शेयर करें इस वीडियो को अपने नियर एंड डियर वंस के साथ ताकि वो भी ये नॉलेज प्राप्त कर सके। उनको बोलिए सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के बाद बोलिए कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन पर जरूर क्लिक करें। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, भारत माता की जय।